आज का जो सेट रहेगा हमारा वो SSC JE 29 अक्टूबर को जो हमारा एग्ज़ाम हुआ था, 29 अक्टूबर 2020 को जो एग्ज़ाम हुआ था उसका सेट हमारा रहेगा। ये एग्ज़ाम जो था हमारा वो 2019 का था SSC JE का, और 2020 में कंडक्ट कराया गया था। तो उसी का हम सेट डिस्कस करेंगे general awareness का। तो जो भी हमारे जीके या जीएस के जो भी क्वेश्चन थे हमारे general awareness के 50 क्वेश्चन, वो मैं आप लोग के साथ इस वीडियो में डिस्कस करूँगा। अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक और शेयर ज़रूर करना अपने दोस्तों के साथ, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें, क्योंकि यहाँ पे कंटिन्यूसली आप लोग को जो general awareness वाला पोर्शन या रीजनिंग वाला पोर्शन है वो आप लोग को कराया जाता है। तो देखिए ये हमारा पहला क्वेश्चन था जो कि हमारा 29 अक्टूबर के सेट का था, जो 2020 में कराया गया था। उसका सबसे पहला क्वेश्चन 51 है, 2019 में भारत का पहला लोकपाल कौन बना है? आप लोग को बताना है कि पहले लोकपाल कौन थे। तो यहाँ पे ध्यान रखेंगे कि जो पहले लोकपाल थे वो हमारे कौन थे, पिनाकी चंद्र घोष। इसका सही आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। यहाँ से आप लोग को एक फ़ायदा होगा कि आप लोग को टॉपिक पता लग जाएंगे कि किन किन टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, वो टॉपिक अपने आप नोट डाउन कर सकते हैं, फिर इन टॉपिक को अपने कवर कर सकते हैं एग्जाम से पहले। तो ये बहुत हेल्पफुल सीरीज आप लोग के लिए होने वाली है। सभी लोगों से रिक्वेस्ट है यार, वीडियो को प्लीज़ लाइक करें और मुझे मोटिवेट करें कमेंट करके कि हाँ सर चीज़ें सही चल रही हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम मूव करेंगे। क्वेश्चन नंबर 52 हमसे क्या बोल रहा है, एक विशिष्ट ताप पर निम्नलिखित में से किस माध्यम में ध्वनि तरंगों की गति सर्वाधिक होती है? आप लोगों को बताना है एक कांस्टेंट टेम्परेचर पर, ठीक है, किस एक पर्टिकुलर टेम्परेचर हमारा है तो उस पर आप लोग को बताना है कि किस मीडियम में सबसे ज़्यादा स्पीड होती है साउंड वेव्स की। तो साउंड वेव्स की जो मैक्सिमम स्पीड होती है वो हमारी किस में होती है, सॉलिड्स में होती है, ठोस में होती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 53 की। ये देखिए क्वेश्चन नंबर 53 है, इसमें बोल रहा है पिछले वर्ष एनडीए को केंद्र की सत्ता में दोबारा चुने जाने के बाद भारत के पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन का कैबिनेट मंत्री किसे नियुक्त किया गया? यानी कि आप लोग को पर्यावरण, वन, जलवायु परिवर्तन में कैबिनेट मंत्री बताना है कौन है, उनका नाम क्या है। तो याद रखेंगे प्रकाश जावड़ेकर। क्या नाम है उनका? प्रकाश जावड़ेकर आप लोग का सही आंसर हो जाएगा, जो क्या है पर्यावरण, वन और जलवायु मंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम मूव करते हैं। ये भी आप याद रख सकते हो, प्रकाश जावड़ेकर तो मैंने आप लोग को बता दिया पर्यावरण मंत्री हैं। थावर चंद्र गहलोत जो आप लोग के सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री हैं, और स्मृति ईरानी जो है महिला व बाल विकास कपड़ा मंत्री आप लोग के हैं। चलिए नेक्स्ट हम आते हैं क्वेश्चन नंबर 54 पे। इसमें बोला निम्नलिखित में से किस नदी का उद्गम स्थल भारत में नहीं है? आप लोग को बताना है कौन सी नदी भारत से नहीं निकलती है। आप लोग के सामने चार ऑप्शन है। तो याद रखेंगे सतलुज, जो आप लोग की सतलुज नदी होती है, सतलुज रिवर होती है, उसका उद्गम भारत से नहीं होता। बाकी झेलम, चेनाब, रावी का आप लोग का होता है। बात करें झेलम का कहाँ से होता है, तो सर जम्मू कश्मीर की जो शेषनाग झील है वहाँ से होता है। चिनाब की बात करें तो चिनाब हिमाचल प्रदेश का जो बाड़ा लाचा दर्रा है वहाँ से निकलती है। सतलज की बात करें तो सतलज आप लोग की तिब्बत में एक राक राक्षस या राकस ताल नाम से एक झील है, एक लेक है, वहाँ से आप लोग की सतलज निकलती है। रावी की बात करें तो रावी हिमाचल प्रदेश का एक रोहतांग दर्रा है, वहाँ से ही निकलती है। तो याद रखेंगे सतलज एक ऐसी रिवर है जो इसका उद्गम जो है वो भारत से नहीं होता, तिब्बत से होता है। नेक्स्ट बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर 55 की। मनुष्य में कितना डायलो डायस्टोलिक रक्तचाप सामान्य माना जाता है? आप लोग को बताना है कि what is the considered as the normal systolic and diastolic blood pressure of a human being. आप लोग को नॉर्मल आप लोग को ब्लड प्रेशर बताना है कितना होता है, ठीक है। तो याद रखेंगे इसका सही आंसर आप लोग को ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, 120 से 80 एम एम, 120 पर 80 एम एम जो आप लोग का होता है वो नॉर्मल आप लोग का रक्तचाप माना जाता है, ब्लड प्रेशर माना जाता है, ठीक है। इस चीज़ को याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम मूव करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 56। इसमें बोल रहा है मानस राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो ये आप लोग के पास चार स्टेट हैं, आप लोग को बताना है किस स्टेट में मानस राष्ट्रीय उद्यान है। तो याद रखेंगे असम में। कहाँ पर? असम में। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आप लोग का। असम में कौन सा है? असम में हमारा रा, मानव मानस राष्ट्रीय उद्यान जो है वो कहाँ पर है? मानस नेशनल पार्क भी इसको बोल सकते हैं, कहाँ पर है? असम में। अच्छा, एक और है जो हमारा कहाँ का, मणिपुर का। मणिपुर का एक बहुत इंपॉर्टेंट है केबुल लामजाओ। तो केबुल लामजाओ जो नेशनल पार्क है वो कहाँ पर है? हमारा मणिपुर में। और राजस्थान के भी एक दो याद रख लेना, जैसे कि रणथंबोर है, ठीक है, केवला देव है और सरिस्का टाइगर रिजर्व है। तो दो तीन राजस्थान के ही बहुत इंपॉर्टेंट है, वो भी हमको पता होनी चाहिए। उत्तराखंड की बात करें तो Jim Corbett national park, Rajaji, Nanda Devi, ये इंपॉर्टेंट है, तो ये भी आप याद रख सकते हो। यानी कि एक तरीके से हमें ये पता लग गया कि नेशनल पार्क जो है हमारे लिए वो इम्पोर्टेंट है और यहाँ से क्वेश्चन हमारा पूछा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 57। इसमें बोल रहा है अखिल भारतीय बाघ अनुमानित गण, गणना के चौथे चक्र 2018 के परिणाम के अनुसार भारत में बाघों की कुल संख्या। देखिए 2018 की जो जनगणना हुई थी बाघों की, तो उसके हिसाब से आप लोगों को बताना है भारत में कुल कितने बाघ हैं। तो याद रखेंगे भारत में दो हज़ार नौ सौ सड़सठ, two thousand nine hundred sixty seven जो है आप लोग के टोटल बाघ हैं, टाइगर्स हैं, ठीक है, इन इंडिया। अच्छा, टाइगर जो हमारा है बाघ दिवस, अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस कब मनाया जाता है? तो ये याद रखना 29 जुलाई को। जो 29 जुलाई होता है उसको हमारा अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव कर रहे हैं, क्वेश्चन नंबर 58। निम्नलिखित में से क्या एक अधातु है? हमको बताना which among the following is a non metal. इनमें से कौन सा नॉन मेटल? तो एल्यूमिनियम तो हमारे पास मेटल होता है, मैग्नीशियम भी हमारे पास मेटल होता है, पोटेशियम भी होता है, लेकिन नाइट्रोजन हमारे पास मेटल नहीं होता। ये हमारे पास क्या है? एक नॉन मेटल है, नॉन मेटल, ठीक है। और एक हमारे पास गैस भी है नाइट्रोजन, ठीक है। तो ये इसका सही आंसर हो जाता है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे।
क्वेश्चन नंबर 59 की, सोडियम क्लोराइड का रासायनिक सूत्र होता है। सोडियम क्लोराइड, तो सोडियम क्लोराइड क्या होता है? NaCl, जिसको हम क्या बोलते हैं, कॉमन सॉल्ट भी बोलते हैं अपना। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें क्वेश्चन नंबर 60 की, तो इसका आंसर सब लोग बताएंगे। ऊंची पर्वत चोटियों पर थकान क्यों महसूस होती है? इसका सही आंसर आप लोग को बताना है कि जो हमारी ऊंची चोटी होती हैं उन पर थकान क्यों महसूस होती है। तो शरीर के बाहर का ताप उच्च दाब के कारण, निम्न तापमान के कारण, उच्च तापमान के कारण, या शरीर के बाहर निम्न दाब के कारण। इसका सही आंसर बताएं। तो देखिए होता क्या है कि जब आप ऊंची उस चोटियों पर जाते हो, ठीक है, जो हाई माउंटेन्स होते हैं उनके पीक्स पर जब हम जाते हैं तो होता क्या है कि शरीर का जो बाहर का प्रेशर होता है वो तो कम हो जाता है, ठीक है, और अनसाइड जो प्रेशर होता है वो ज़्यादा हो जाता है, जिसकी वजह से कभी आपने देखा होगा कि नाक से खून आना, कान से खून आना भी ये फिनोमिना देखने को मिलती है। तो होता क्या है, इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। जो हमारा शरीर के बाहर का प्रेशर है वो कम हो जाता है और अंदर अंदर का प्रेशर ज़्यादा हो जाता है, ठीक है, इसकी वजह से ही हमारा फिनोमिना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 61। इसमें बोल रहा है कि मानसून के दौरान निम्नलिखित में से किन हवाओं के कारण भारत में अधिकांश भागों में वर्षा होती है? तो दक्षिणी पश्चिमी हवाएं होती हैं। कौन सी होती हैं? दक्षिणी पश्चिमी जो मानसून होता है भारत में सबसे ज़्यादा जो वर्षा होती है वो किसकी वजह से होती है? जो हमारा साउथ वेस्ट विंड्स होती हैं उनकी वजह से होती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B. Next question पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 62, इसके बारे में हम बात करेंगे। इसमें बोल रहा है भारतीय संविधान की प्रस्तावना के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? हमको प्रेम्बल को लेकर के बताना है कि प्रेम्बल को लेकर के इनमें से कौन सा स्टेटमेंट हमारा ट्रू है, क्वेश्चन नंबर 62 का, ठीक है। तो यहाँ पे देख लीजिए, आप लोगों को पता होना चाहिए यहाँ पे it indicate the objectives to be achieved, यह प्राप्त किए गए uh, किए जाने वाले उद्देश्यों को इंगित करता है, ठीक है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। बाकी ये संविधान का भाग नहीं है, ये तो गलत बात है, संविधान का ही भाग है। इसे 1972 संविधान के संशोधन द्वारा सम्मिलित किया गया था, नहीं ये भी गलत है। इसे संसद द्वारा संशोधित नहीं किया जा सकता, ये भी गलत है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसको कब जोड़ा गया था? तो याद रखेंगे बयालीसवें संविधान संशोधन 1976, बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 में जोड़ा गया था। और जो हमारी संसद होती है, पार्लियामेंट होती है, वो भी इसमें क्या कर सकती है, संशोधन कर सकती है, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। इसको संविधान का परिचय पत्र भी कहते हैं, संविधान को परिचय पत्र भी इसको हम कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। क्वेश्चन नंबर 63 में बोल रहा है कि आकाश के नीला दिखने का क्या कारण है? जो हमारा स्काई होता है वो जो ब्लू नज़र आता है उसका क्या कारण है?
तो याद रखेंगे इसका जो मेन रीज़न होता है हमारा, जो तरंग दैर्ध्य कम होने के कारण जो नीला ब्लू कलर होता है उसकी जो वेवलेंथ होती है वो बहुत कम होती है, जिसकी वजह से हमें आकाश का रंग जो है नीला दिखाई देता है। लेकिन एक्चुअल में होता कैसा है तो ब्लैक कलर होता है। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है, एक्चुअल में कैसा कलर होता है तो ब्लैक होता है, याद रखेंगे। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए ही हो जाता है हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम मूव करेंगे। ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 64। इसमें बोल रहा है संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? तो संवैधानिक सभा के संविधान सलाहकार कौन थे? बी एन राव, जो भीमराव अंबेडकर थे वो संविधान सभा के क्या थे? संवैधानिक सलाहकार थे। तो सही आंसर हो जाएगा option number B. Next question की बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 65 की। इसमें क्या बोल रहा है, जलियांवाला बाग नरसंहार के विरोध में किसने अंग्रेजों को अपनी नाइटहुड की उपाधि लौटा दी थी? तो उनका नाम क्या था? रविंद्रनाथ टैगोर। रविंद्रनाथ टैगोर को ही क्या थी? नाइटहुड की उपाधि दी गई थी। लेकिन जब जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था 1999 में, तो उस समय क्या हुआ था, जो नाइटहुड की उपाधि थी वो त्याग दी थी। ठीक है, इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। ये देखिए 13 अप्रैल 1919 की ये घटना है, जब ये जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था तो उस समय क्या था कि जो <clears throat> रविंद्रनाथ टैगोर थे उन्होंने अपनी नाइटहुड की उपाधि को क्या कर दिया था, त्याग दिया था, वापस कर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 66, इसके बारे में बात करेंगे। Vikram Sarabhai children innovation centre किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? देखिए करंट से रिलेटेड क्वेश्चन है, Vikram Sarabhai children innovation centre, तो ये कहाँ पर आप लोग का इस्टेब्लिश करा जा रहा है? गुजरात में। सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, गुजरात। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसमें बोल रहा है कि निम्नलिखित में से किस तत्व का परमाणु संख्या 12 होती है? तो परमाणु संख्या आप लोगों को बताना है, एटॉमिक नंबर, किसका एटॉमिक नंबर 12 होता है? तो एटॉमिक नंबर मैग्नीशियम का कितना होता है? 12 होता है। एल्यूमिनियम का कितना होता है? 13 होता है। पोटेशियम की बात करें, पोटेशियम का कितना होता है? तो 19 होता है। सोडियम का कितना होता है? तो 11 होता है। ठीक है, तो ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए कि किसका कितना एटॉमिक नंबर होता है। कई बार ऐसे भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मावसीन राम डैश के लिए प्रसिद्ध है। आप लोगों को बताना है कि जो मानसी राम है वो डैश के लिए प्रसिद्ध है। तो इसका आंसर आप सब लोगों को मालूम होगा कि यहाँ पर दुनिया की क्या है, मैक्सिमम रेनफॉल होता है। ठीक है, तो दुनिया में सर्वाधिक वर्षा जो होती है वो मानसीन राम में ही होती है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं। ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 69। क्वेश्चन नंबर 69 में हमसे बोल रहा है कि भारत सरकार अधिनियम 1919 को किस और नाम से भी जाना जाता है। तो जो हमारा क्या था, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट था 1919 का, तो उसको बताना है कि उसका दूसरा नाम और क्या होता है। तो याद रखेंगे उसका दूसरा नाम आप लोग का क्या होता है, Montagu Chelmsford report. Montagu Montagu Chelmsford report जो है आप लोग का, वो भारत सरकार अधिनियम 1919 का दूसरा नाम होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 70। इसमें बोल रहा है कि anti, anti bacter sorry azotobacter, azotobacter is, is a या एन, आप लोगों को बताना है कि जो एजोबैक्टर होता है आप लोग का वो क्या है। एक एंटीबायोटिक है, एक वायरस है, नाइट्रोजन फिक्स बैक्टीरिया है, सल्फर फिक्सिंग बैक्टीरिया। इसका सही आंसर आप लोगों को बताना है। सही आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर 70 का। तो याद रखेंगे जो आपका एजोटोबैक्टर जो होता है आप लोग का, वो आप लोग का एक नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया होता है। क्या होता है? नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया होता है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल सही आंसर हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 71। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन 71 में क्या बोल रहा है, स्वतंत्रता के बाद राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब किया गया। तो आप लोगों को बताना है कि जो नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल था वो कब बना था, स्वतंत्रता के बाद बना था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को। 6 अगस्त 1952 को ये आप लोग का बना था। जो एन डी सी होता है आप लोग का नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल जो होता है, ये जो बना था 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को बना था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Next question, question number 72, computer monitor को और किस नाम से भी जाना जाता है। तो आप लोगों को बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, वी डी यू। जो आप लोगों का कंप्यूटर मॉनिटर होता है उसका दूसरा नाम होता है वी डी यू, मतलब visual display unit. Visual display unit जो होता है इसका दूसरा नाम होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, visual display unit. सही है, चलो नेक्स्ट पे आ जाते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 73। इसमें बात करेंगे पौधों में बिंदु स्राव गुटेशन की प्रक्रिया के कारण क्या होता है। इसका सही आंसर आप लोग को बताना है। इसका सही आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर 72 का। तो इसमें होता क्या, पौधों में विद्यमान अतिरिक्त पानी पत्तियों के माध्यम से बाहर निकल जाता है। तो excess water is released from the plant through leaves, यानी कि जो ज़्यादा पानी होता है वो क्या होता है, लीव्स जो होती हैं प्लांट्स की उनसे बाहर निकल जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 74, इसकी हम बात करेंगे। इसमें बोला है कि भारत के सर्वाधिक क्षेत्र को किस प्रकार के वन आवृत करते हैं, यानी कि which type of forest cover the most area of India, यानी कि इंडिया में जो मोस्टली किस टाइप्स के जो वन हैं, ठीक है, वो पाए जाते हैं, ये आप लोग को बताना है। तो क्वेश्चन नंबर 74 का सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। यहाँ पे सही जो आप लोग का आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, यानी कि ट्रॉपिकल डेसिडुअस फॉरेस्ट जो होते हैं आप लोग के, वो यहाँ पे मैक्सिमम प्रेजेंट होते हैं, जो इंडिया में ज़्यादातर पाए जाते हैं। ठीक है, इससे आप समझ सकते हैं। यहाँ पे देख लीजिए जो उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन भारत में सर्वाधिक क्षेत्र को घेरे हुए हैं, यानी कि उन्होंने कवर किया हुआ है। इन्हें मानसूनी वन भी कहा जाता है। ये वन उन क्षेत्रों में पाए जाते हैं जहाँ वार्षिक वर्षा का जो औसत रहता है, यानी कि जहाँ पर जो रेनफॉल है वो लगभग 70 से 200 सेंटीमीटर तक होता है और टेम्परेचर 24 से लेकर 27 डिग्री सेंटीग्रेड तक रहता है और ह्यूमिडिटी कितनी होनी चाहिए, 80% होनी चाहिए, ठीक है, वहाँ पे ये होता है। और ये किस तरीके के होते हैं, साल, सागौन, पीपल, नीम, बॉस, शीशम, चंदन आदि के वृक्ष ये होते हैं। 75 फॉरवर्ड ब्लॉक के संस्थापक कौन थे, यानी कि फॉरवर्ड ब्लॉक जो था उसको किसने बनाया था, तो सही आंसर हो जाएगा सुभाष चंद्र बोस ने, ठीक है। फॉरवर्ड ब्लॉक जो बनाया था वो किसने बनाया था, सुभाष चंद्र बोस ने बनाया था। कब बनाया था, तो 1939 में बनाया था। ये चीज़ भी आप लोग याद रखेंगे, 1939 में ये बनाया था। Next question, question number 76, pressure cooker में खाना जल्दी क्यों बनता है? इसका सही आंसर आप लोग बताएंगे सब लोग। क्वेश्चन नंबर 76 का आंसर क्या होगा, food is cooked faster in the pressure cooker due to, किसकी वजह से ऐसा होता है? तो ऐसा किसकी वजह से होता है कि जो हमारा वाटर होता है उसका जो बॉइलिंग पॉइंट है वो इंक्रीज हो जाता है, तो इस वजह से क्या होता है, हमारा जो प्रेशर कुकर होता है उसमें खाना क्या है जल्दी बन जाता है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 77, हरे पौधे सौर ऊर्जा को किस में परिवर्तित करते हैं? तो जो हमारे ग्रीन प्लांट्स होते हैं वो सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में कन्वर्ट कर देते हैं, केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देते हैं। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधों की कोशिका भित्ति किससे बनी होती है? जो सेल वॉल होती है प्लांट्स की वो किससे बनी होती है? तो सेलुलोज से बनी हुई होती है। इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 79 की, who establish the Mohammedan Anglo Oriental College at Aligarh. आपको बताना अलीगढ़ में मोमडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना किसने की थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सर जो सैयद अहमद खान थे उन्होंने क्या करा था, इसको इस्टेब्लिश किया था, ठीक है। मोमडन एंग्लो ओरिएंटल जो कॉलेज था कब करा था, तो ये भी याद रखेंगे 1875 में। और अभी इसको हम क्या बोलते हैं, मुस्लिम विश्वविद्यालय भी इसको हम बोलते हैं। इसका नाम जो था 1920 में वो मुस्लिम विश्वविद्यालय कर दिया गया था। चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं 80 की। 1942 में जब क्रिप्स मिशन भारत आया उस समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? इसका सही आंसर आप लोग को बताना है। तो विंस्टन चर्चिल। कौन थे? विंस्टन चर्चिल जो थे उस समय जब 1942 में क्रिप्स मिशन भारत आया था तो उस समय इंग्लैंड के जो प्रधानमंत्री थे उनका नाम था विंस्टन चर्चिल। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 81, सापेक्षिक आर्द्रता को किसकी सहायता से मापा जाता है? तो जो रिलेटिव ह्यूमिडिटी होती है उसको कौन नापता है? तो हाइग्रोमीटर। सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी आप लोग का हो जाएगा हाइग्रोमीटर। पीजियोमीटर से क्या होता है, जो हमारा वेलोसिटी हेड होता है उसको हम मेजर कर लेते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आ जाते हैं।
82 2019 का नोबेल शांति पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? आंसर आप लोग को बताना है। तो अबी अहमद अली, जो अबी अहमद अली थे इनको ये पुरस्कार दिया गया था, ठीक है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? Option number A. Question number 83, भारतीय बैंकिंग लेन देन के संबंध में एनएफटी का पूर्ण रूप क्या है? यानी कि आप लोग को एनएफटी की फुल फॉर्म बतानी है, एनएफटी की फुल फॉर्म क्या होगी। सब लोग इस क्वेश्चन का सही आंसर करेंगे कि एनएफटी की फुल फॉर्म क्या होगी। तो देखिए एनएफटी की फुल फॉर्म होती है नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र, जो कि ऑप्शन नंबर बी में हो जाएगा, नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र आप लोग का बिल्कुल सही आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। 2019 में नेपाल में आयोजित दक्षिण एशियाई खेलों में किस देश ने सर्वाधिक स्वर्ण पदक जीते? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, नेपाल। 2019 में नेपाल में आयोजित दक्षिण एशियाई खेलों में जो भारत था उसने सर्वाधिक स्वर्ण पदक जीते थे। कितने स्वर्ण पदक जीते थे? तो 174 यहाँ पे देख सकते हो स्वर्ण पदक टोटल जीते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ये, इसमें बोला गया है कंप्यूटर के ऑन होने पर ऑपरेटिंग सिस्टम को कंप्यूटर की रैंडम रैंडम एक्सेस मेमोरी में लोड करने और फिर से इसे उपयोगकर्ता द्वारा एप्लीकेशन रन कराने के लिए तैयार करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो इसको हम बोलते हैं बूटिंग होना। क्या बोलते हैं इसको? बूटिंग होना, ठीक है। इतना तो आप लोगों को मालूम होगा, ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किसानों के लिए प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना किस राज्य से आरंभ की? तो इसका सही आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश से क्या था, जो किसान सम्मान निधि योजना थी जिसमें आप लोगों को मालूम होगा दो दो हज़ार की किश्त आती है किसानों की, तो कहाँ से शुरू करी गई थी? उत्तर प्रदेश से शुरू करी गई थी। तो इसमें प्रतिवर्ष क्या होगा, छः हज़ार रुपये आएंगे, दो दो हज़ार की तीन किश्त इसमें आएंगी। चलिए नेक्स्ट हम मूव करते हैं 87 पे, भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड की स्थापना असंवैधानिक निकाय के रूप में कब की गई थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 1988 में आप लोगों का जो सेबी था, ठीक है, इसको बोलते हैं हम security and exchange board of India, तो उसकी स्थापना 1988 में करी गई थी। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 88 की। 15 अगस्त 1947 को जब भारत को स्वतंत्रता प्राप्त हुई उस समय भारत का वायसराय कौन था? तो इसका सही आंसर सब लोगों को पता होना चाहिए, माउंटबेटन। क्या हो जाएगा? Lord Mountbatten. Option number B बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम मूव करते हैं। ये देखिए ईरानी ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो बिल्कुल किसी का भी क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए, ईरानी ट्रॉफी हमारी क्रिकेट से संबंधित है। चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं। ये देखिए बहुत सारी ट्रॉफी हैं जो हमको पता होनी चाहिए कौन सी किस खेल से संबंधित है।
नेक्स्ट है हमारा एक्वस ह्यूमर मानव मानवों के शरीर के किस अंग का एक भाग है, ये आप लोग को बताना है। तो आई का किसका होता है? आई का, ह्यूमन आई का एक पार्ट होता है जो आप लोग का एक्वस ह्यूमर होता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 91 की, दीपक की बाती में तेल के ऊपर चढ़ने का क्या कारण होता है? तो कैपिलरी एक्शन होता है। तो नेक्स्ट इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए आप लोग का हो जाएगा, कैपिलरी एक्शन, कोशिका क्रिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 92। इस क्वेश्चन में 92 में बोल रहा है अम्ल के संपर्क में आने पर नीला लिटमस डैश हो जाएगा। तो आप लोग को बताना है कि जो ब्लू लिटमस होता है वो एसिड के कांटेक्ट में आने पर कैसा हो जाएगा। तो इसका सही आंसर हो जाना चाहिए क्वेश्चन नंबर 92 का हमारा रेड। क्या हो जाना चाहिए? रेड। तो बिल्कुल इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? रेड, क्योंकि जो ब्लू लिटमस होता है जब वो एसिड के कॉन्टैक्ट में आता है तो कन्वर्ट हो जाता है रेड में। चलिए नेक्स्ट हम मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 93। इसमें बोल रहा है कि रासायनिक रासायनिक सूत्र की सहायता से किसी रासायनिक अभिक्रिया के निरूपण को क्या कहते हैं? The representation of a chemical reaction with the help of chemical formula is known as, उसको हम क्या बोलते हैं? तो केमिकल इक्वेशन। केमिकल इक्वेशन की डेफिनेशन ये होती कि कोई भी जो केमिकल रिएक्शन है अगर हम उसको एक्सप्रेस कर देते हैं इक्वेशन की फॉर्म में तो वो केमिकल इक्वेशन हमारी हो जाती है। नेक्स्ट है 94। इसमें बोला है विश्व बैडमिंटन विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी कौन थी? तो उनका क्या नाम था ये आप लोग बताएंगे सही, पीवी सिंधु। पीवी सिंधु विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप में जो स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी थी उनका नाम क्या था? PV Sindhu. Next question है क्वेश्चन नंबर 95, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, अखंडता शब्दों को किस संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया? तो बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option number A. नेक्स्ट है पृथ्वी, भारत भारत पृथ्वी के किस गोलार्ध में स्थित है? तो आप लोगों को सबको मालूम होना चाहिए कि भारत जो है आप लोग का वो उत्तरी और पूर्वी, उत्तरी और पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। तो इसका हम आंसर देखेंगे क्वेश्चन नंबर, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? उत्तरी पूर्वी गोलार्ध तो नहीं दे रखा है इन्होंने, लेकिन उत्तरी गोलार्ध दे रखा है, तो सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा हमारा क्वेश्चन नंबर 96 का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम मूव करते हैं। 97, इसमें बोल रहा है भारत की जलवायु को मोटे तौर पर निम्नलिखित के रूप में वर्णित किया गया है। तो भारत की जलवायु कैसी है? तो आप लोगों को पता होना चाहिए मानसून पर डिपेंड करने वाली जलवायु है भारत की। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। इसमें कह रहा है निम्नलिखित में से कौन स्वतंत्र भारत के प्रथम कानून मंत्री थे? तो स्वतंत्र भारत के प्रथम कानून मंत्री कौन थे आप लोग बताएंगे सभी, भीमराव अंबेडकर। भीमराव अंबेडकर को क्या बनाया गया था? स्वतंत्र भारत का जो प्रथम कानून मंत्री थे, ठीक है, वो कौन बनाए गए थे? भीमराव अंबेडकर बनाए गए थे। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से किसका कैलोरी मान सर्वाधिक होता है? किसमें कैलोरी जो एनर्जी होती है वो सर्वाधिक होती है? तो सही आंसर हो जाएगा हाइड्रोजन।
हाइड्रोजन का जो कैलोरी वैल्यू होता है, कैलोरीफिक वैल्यू जिसको हम बोलते हैं, वो बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ये यहाँ से टेक्निकल स्टार्ट हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हंड्रेड। इसमें बोल रहा है कि भारतीय रेलवे के यात्रियों की विभिन्न शिकायतों को दूर करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा नंबर एक नया एकीकृत हेल्पलाइन नंबर शुरू करा गया? तो वन थ्री नाइन। तो जो जो रेलवे यात्री उनकी हेल्पलाइन के लिए नंबर है वन थ्री नाइन, एक नया नंबर ये शुरू करा गया है, ठीक है। बाकी इसके आगे आप देखो तो टेक्निकल क्वेश्चन हमारे शुरू हो जाते हैं। तो टेक्निकल क्वेश्चन जो है आप लोग को मिलेंगे वो वीआईपी एडवांस टेक जो हमारा चैनल है वहाँ पे आप लोग को ये मिल जाएंगे, ठीक है। तो जो वीआईपी एडवांस टेक चैनल है उसको आप सब्सक्राइब कर लें, वहाँ पे आप लोगों को मिल जाएंगे। और वीडियो कैसी लगी आप लोगों को तो प्लीज़ कमेंट करके बताना, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए guys thanks for watching this video lecture.